हेलो बच्चों, ये जो क्वेश्चन है आपका लॉज ऑफ मोशन चैप्टर का क्वेश्चन है, ठीक है। और जो टॉपिक है वो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम है। मतलब ये जो क्वेश्चन है आपका कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के टॉपिक से है। देखो बच्चों, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का टॉपिक जो है आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा है, तो मैं ये भी कह सकता हूँ कि ये जो क्वेश्चन है आपका क्लास नाइन्थ का क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, shell of mass 0.020 kg is fired by gun of mass 100 kg। देखो सेल का मतलब क्या होता है, बुलेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बुलेट का मास दे रखा है, मास ऑफ बुलेट हमें गिवन है 0.020 kg, is fired by gun of mass hundred K G, और ये जो है गन का मास है, ठीक है, मास ऑफ गन हमें गिवन है हंड्रेड के जी। आगे क्वेश्चन में लिखा है if the muzzle speed of the shell is 80 metre per second. Muzzle speed का मतलब बुलेट का स्पीड, ठीक है। बुलेट का स्पीड मतलब जब इसे फायर किया जाएगा तो फायर करने के बाद जब ये बुलेट यहां से बाहर निकलेगी ना, जिस भी स्पीड से बाहर निकलेगी उसी को जो है मजल स्पीड बोला जाता है। तो ये वेलोसिटी ऑफ बुलेट मतलब हमें मजल स्पीड हमें गिवन है, ये 80 मीटर पर सेकंड है, ओके। अब देखो आगे पूछा है what is the recoil speed of the gun. अब देखो ये recoil speed of the gun क्या होता है। देखो बच्चों होता क्या है कि जब इसे फायर किया जाता है ना इस बुलेट को, तो होता क्या है कि इस बुलेट पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगता है, लेकिन इस गन में जो है ना अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगता है। इस फोर्स की वजह से इस बुलेट को इस डायरेक्शन में वेलोसिटी मिलती है। वेलोसिटी ऑफ बुलेट की जो डायरेक्शन होती है वो ये होती है, और अपोजिट डायरेक्शन में इस गन में भी फोर्स लग रहा है, तो इस गन को भी वेलोसिटी मिलती है अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये वेलोसिटी ऑफ गन है, ठीक है। वेलोसिटी ऑफ गन की डायरेक्शन ये होती है, अब वेलोसिटी ऑफ बुलेट की डायरेक्शन ये होती है। और यहाँ पे जितना फोर्स जब ट्रिगर दबाया जाता है ना, तो जब ये फायर करता है तो फायर होने के बाद जो है जितना फोर्स इस बुलेट पे इस डायरेक्शन में लगता है उतना ही फोर्स जो है इस गन में भी अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। लेकिन बुलेट का जो वेलोसिटी होता है वो ज़्यादा होता है और गन का जो वेलोसिटी होता है वो कम होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि बुलेट का मास कम है और जो गन का जो मास है वो ज़्यादा है, वो हंड्रेड के जी है, इसीलिए गन को कम वेलोसिटी मिलती है, बुलेट को ज़्यादा वेलोसिटी मिलती है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा है, recoil speed of the gun. तो ये जो अपोजिट डायरेक्शन में ये जो गन को जो वेलोसिटी मिला है ना, इसी को recoil speed of the gun बोला जाता है। तो यही हमें वेलोसिटी ऑफ गन हमें फाइंड करना है, ओके। अब देखो बच्चों ये जो क्वेश्चन है आपका कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का क्वेश्चन है। तो देखो यहां पे इसे आगे कैसे करेंगे हम। देखो according to conservation of momentum, according to conservation of momentum, total momentum before fire is equal to होता है total momentum after fire, total momentum after fire. देखो बच्चों बिफोर फायर टोटल मोमेंटम कितना रहा होगा, देखो ये अभी फायर नहीं हुआ है, ठीक है। अभी बिफोर फायर क्या है कि बुलेट भी रेस्ट में है और ये गन भी रेस्ट में है, लेकिन आफ्टर फायर क्या होगा, ये बुलेट जो है इस डायरेक्शन में मोशन करने लग जाएगी, ये वेलोसिटी ऑफ बुलेट है, और इस गन को भी जो है अपोजिट डायरेक्शन में क्या मिलेगी, वेलोसिटी मिलेगी, ये वेलोसिटी ऑफ गन है। बिफोर फायर तो ये दोनों के दोनों रेस्ट में रह, रहेंगे, तो अगर ये रेस्ट में है दोनों के दोनों, तो इन दोनों का जो टोटल मोमेंटम होगा इस सिस्टम का वो क्या होगा, जीरो होगा। तो टोटल मोमेंटम बिफोर फायर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा।
तो total momentum after fire, after fire, after fire के बाद क्या होगा, देखो ये जो बुलेट है इस डायरेक्शन में मोशन कर रही है, गन इस डायरेक्शन में मोशन कर रही है, तो मोमेंटम देखो वेलोसिटी की डायरेक्शन अगर ये है, जो डायरेक्शन वेलोसिटी की होती है ना वही डायरेक्शन मोमेंटम की भी होती है। जैसे मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी। तो जो डायरेक्शन मोमेंटम वेलोसिटी का होता है, सॉरी जो डायरेक्शन वेलोसिटी का होता है वही डायरेक्शन मोमेंटम का भी होता है। तो इस बुलेट के पास अगर इस डायरेक्शन में वेलोसिटी है तो इसी डायरेक्शन में उसका मोमेंटम भी होगा, और इस गन के पास अगर इस डायरेक्शन में वेलोसिटी है तो इसी डायरेक्शन में इसका मोमेंटम भी होगा। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे टोटल मोमेंटम आफ्टर फायर, तो इन दोनों का टोटल मोमेंटम की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये momentum of gun plus momentum of bullet. अब देखो बच्चों यहाँ पे ये तो फॉर्मूला है हमारा। अब यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि इन दोनों का मोमेंटम का जो एडिशन है वो जीरो कैसे आ सकता है? बिल्कुल जीरो आएगा। पता क्यों आएगा? देखो ये जो मोमेंटम होता है ये एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे वेक्टर का साइन लगा रखा है। लेकिन होता क्या है, देखो ये वाली जो डायरेक्शन होती है ना, इस वाली डायरेक्शन को पॉजिटिव बोला जाता है, इस वाली डायरेक्शन को नेगेटिव बोला जाता है। तो गन के पास इस वाली डायरेक्शन में मोमेंटम है, लेकिन उसका जो मोमेंटम का वैल्यू आएगा ना, इस वाली डायरेक्शन को नेगेटिव बोला जाता है, इसलिए गन का जो मोमेंटम आएगा वो नेगेटिव आएगा, उसकी वैल्यू नेगेटिव आएगी। और ये जो बुलेट का जो मोमेंटम है उसकी डायरेक्शन ये है, तो बुलेट का जो मोमेंटम आएगा उसकी जो वैल्यू आएगी वो पॉजिटिव आएगी। तो गन का जो मोमेंटम है उसकी वैल्यू तो नेगेटिव आएगी और बुलेट की मोमेंटम की जो वैल्यू आएगी वो पॉजिटिव आएगी, और दोनों की वैल्यू जो होती है इक्वल होती है। Then ये दोनों की दोनों क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है, और फाइनली हमें ये क्या मिलता है, जीरो मिलता है। समझ रहे हो? इसीलिए बोला जाता है total momentum before fire is equal to total momentum after fire. समझ रहे हो इस चीज को? अब देखो इससे आगे क्या करेंगे, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी। तो ये हो जाएगा आपका mass of gun velocity of gun plus ये मोमेंटम ऑफ बुलेट है, तो ये हो जाएगा आपका mass of bullet velocity of bullet. अब जस्ट वैल्यू पुट कीजिए, बाकी कुछ नहीं करना है यहाँ पे। देखो यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे, मास ऑफ गन कितना गिवन है हमें, ये हंड्रेड के जी गिवन है, तो ये हंड्रेड K G into velocity of gun तो हमें फाइंड करना है, जिसे recoil स्पीड भी बोला जाता है, प्लस मास ऑफ बुलेट यहाँ पे 0.020 kg है इंटू वेलोसिटी ऑफ बुलेट ये 80 मीटर पर सेकंड है गिवन हमें, तो ये हो जाएगा आपका 100 into velocity of gun plus zero point, इसका मल्टीप्लाइकेशन कितना आएगा, eight to the sixteen, one six zero zero, ये one point six zero zero आएगा, ठीक है। अब देखो इससे आगे क्या करेंगे, इसे अगर मैं इधर भेज दूंगा तो ये नेगेटिव हो जाएगा, negative one point six zero zero, और ये हो जाएगा आपका hundred into velocity of gun. तो फाइनली वेलोसिटी ऑफ गन कितना आएगा आपका, ये हो जाएगा आपका negative one point six zero zero divided by ये हंड्रेड। अब देखो यहाँ डेसिमल अगर हटाता हूँ मैं यहाँ, तो यहाँ नीचे तीन जीरो आ जाएंगे, तो ये फाइनली पता है कितना आएगा, ये वेलोसिटी ऑफ गन जो आएगा आपका, जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर डेसिमल लगा के जीरो आएगा, फिर एक और जीरो आएगा, फिर ये वन सिक्स मीटर पर सेकेंड। अब देखो यहाँ पे नेगेटिव का साइन भी ना, तो यहाँ पे भी नेगेटिव आएगा, ठीक है। ये जो वेलोसिटी ऑफ गन आया है ये नेगेटिव आया है। देखो यहाँ पे गन का ये वेलोसिटी ऑफ गन की डायरेक्शन ये है, अब बुलेट की डायरेक्शन ये है, तो वेलोसिटी ऑफ बुलेट तो पॉजिटिव था, वेलोसिटी ऑफ बुलेट तो पॉजिटिव था, लेकिन वेलोसिटी ऑफ गन की जो डायरेक्शन है वो नेगेटिव है, इसीलिए वेलोसिटी ऑफ गन कितना आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है। इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि देखो जब इस नेगेटिव वैल्यू को, इस नेगेटिव वैल्यू को यहाँ पुट करोगे तो ये पूरी वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी और ये पूरी वैल्यू पॉजिटिव है, और दोनों वैल्यू इक्वल होती हैं, दोनों वैल्यू इक्वल होती हैं, ये कैंसिल होकर के यहाँ पे जीरो आ जाता है, ठीक है। अब देखो लेकिन यहाँ पे पूछा क्या है, recoil speed of the gun पूछा है। अब देखो बच्चों recoil speed of the gun क्या होगा, देखो जो स्पीड होता है, स्पीड तो आपका स्केलर क्वांटिटी होता है ना, speed of gun, recoil speed of gun निकालना ना, स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं आता। स्पीड के केस में हम क्या करते हैं, देखो जो वेलोसिटी ऑफ गन है, वेलोसिटी आपका एक वेक्टर क्वांटिटी है, वो पॉजिटिव भी आ सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है। तो यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ गन तो नेगेटिव है, लेकिन स्पीड क्या होता है आपका स्केलर क्वांटिटी होता है, तो हमें सिर्फ ये वैल्यू लिखनी है यहाँ पे, जो कितना है 0.016 मीटर पर सेकंड, ठीक है। यहाँ पे 0.016 मीटर पर सेकंड, तो ये स्पीड ऑफ गन आ गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, ओके।